बिहार के रास्ते नई दिल्ली से गुवाहाटी जा रही ट्रेन नंबर 20504 के साथ राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन के साथ बड़ा हादसा टला। जानेंगे इस वीडियो अपडेट में ट्रेन के अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह घटना नई दिल्ली से गुवाहाटी जा रही राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से निकल कर आ रही है, जहां पर कि समस्तीपुर रोसड़ा रेलखंड पर दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल यह ट्रेन बच गई। चालक ने इमरजेंसी ब्रेक लगाकर हादसा होने से बचा लिया। हालांकि अचानक ब्रेक लगाए जाने से इंजन का कैपलर पाइप फट गया, जिससे ट्रेन मौके पर ही रुक गई। बाद में ट्रेन को स्लो स्पीड से रोसड़ा रेलवे स्टेशन तक ले जाया गया, जहां इंजन के कैपलर पाइप को ठीक किया गया और फिर ट्रेन को कटिहार के लिए रवाना किया गया। इसी दौरान ट्रेन करीब डेढ़ घंटे तक रोसड़ा रेलवे स्टेशन पर रुकी रही। दरअसल यह घटना रविवार की बताई जा रही है, जब यह ट्रेन गुवाहाटी जा रही थी और गुवाहाटी जाने के क्रम में यह ट्रेन के साथ यह दुर्घटना हुआ है। रेलवे के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ट्रेन नंबर 20504 में यह घटना घटी है, जहां पर कि ट्रेन लगभग डेढ़ घंटे लेट हुई। रविवार को यह ट्रेन सुबह करीब एक घंटे लेट थी, जो कि समस्तीपुर छः बजकर चौवालीस मिनट पर पहुंची थी और छः बजकर पचास मिनट पर कटिहार के लिए खुली थी। ट्रेन करीब सात बजकर दस मिनट पर समस्तीपुर रोसड़ा रेलवे स्टेशन के बीच अंगार घाट रेलवे स्टेशन से आगे गुमटी नंबर 27 के पास से गुजर रही थी। इसी दौरान समस्तीपुर से 100 की स्पीड से जा रही राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन के सामने अचानक मवेशी आ गया, जिस वजह से लोको पायलट ने इमरजेंसी ब्रेक लगाया, जिससे बड़ा हादसा तो टल गया, लेकिन इंजन का कैपलर पाइप फट गया और यही वजह था कि ट्रेन को डेढ़ घंटे विलंब से आगे के लिए रवाना किया जा सका। हालांकि इसमें कोई हताहत होने की खबर नहीं है और सुरक्षित ट्रेन यहां से रवाना की गई, जो कि एक बड़ी अपडेट। आने वाले नए वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे अन्य ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। फिलहाल यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए।